Hello friends, मेरा नाम विशाल है and welcome to my channel programming with विशाल Friends, हमारा जो आज का वीडियो है, वो हमारी जो e-commerce की series चल रही है Laravel 8 में उसका 16th वीडियो है और आज के वीडियो में भी हम लोग कुछ points है enhancement के जिनके बारे में हम लोग discuss करने वाले हैं और उसके साथ साथ एक बहुत बड़ा issue है हमारी coding में जिसको भी हम लोग आज discuss करेंगे तो मैंने actually मैं सोचा था यही था कि कोई ना कोई यह point जरूर बोलेगा पर किसी भी वीडियो में मेरा यह point आया नहीं है कोई भी क्या point है उसके बारे में हम लोग बात में discuss करते हैं तो friends जो e-commerce की website में आप लोगों को यहाँ पर बता रहा हूँ already यह website में मेरे किसी client के लिए भी बना रहा हूँ जब मैं data डालने लगा तो मुझे कुछ यहाँ पे छोटे छोटे issue दिखाई दिए है वही issue को मैं आज resolve आपको यहाँ पर करना पता हूँगा सबसे पहली चीज़ है हमारी यह section एक तो categories के section में हमारे पास कुछ issue है पहली चीज़ यह है अब हम कोई category को add करते हैं add category करते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले हमारे पास उस category की parent category आती है लेकिन अगर मैं सारी के सारी category ही delete कर दूँ अगर category ही delete कर दूँगा तो यहाँ पे parent category कौन सी आएगी क्यों क्योंकि यह तो हमारा required validation है यहाँ पे हमने बोला कि parent category select करनी ज़रूरी है अब अगर जब भी मैं हमारे project में first category बनाऊंगा तो उसकी तो कोई parent category होगी नहीं तो इसके लिए हमें एक छोट आसा validation जो है वो यहाँ पे हटाना पड़ेगा manage category के blade में चलते हैं हम लोग और यहाँ पे जब हम category select करते हैं मैं एक बार आपको यहाँ पे दिखाता हूँ category का name आ गया यहाँ पे हमारे पास parent category आ गई यह जो drop down है हमारा यहाँ पे जिसमें हम लोग बोल रहे हैं यहाँ पे select category इसकी value में यहाँ पे 0 कर देता हूँ इससे यह होने वाला है कि जब आप first time category add करेंगे मैं reload करता हूँ अब मेरा category का कोई भी validation यहाँ पे नहीं चलेगा अगर उसे कोई भी category नहीं मिली तो वो 0 नाम की parent category को यहाँ पे add कर देगा एक point तो हमारा यहाँ पे हो गया दूसरी यह चीज़ है कि जब भी मैं category को add करता हूँ और let's say मैं कोई image select नहीं करता हूँ मैं यहाँ पे category का select कुछ भी डाल देता हूँ और submit के button पर click करता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास एक error आती है error इसलिए आई क्योंकि हमने image को select नहीं करा तो categories की table में चलते हैं और यहाँ पे यह जो image है इसकी एक default value set कर लेते हैं और इसको मैं null से यहाँ पे default values की डाल देता हूँ अभी जब भी data add होगा तो automatically image जो है वो blank डालेगा और जो category है यहाँ पे हमारी add हो जाएगी दो point हो गए हमारे तीसरा show in home page अब देखिए कैसा होने वाला है कि जब हम हमारे front end पे आएंगे तो हमारी यहाँ पे बहुत सारी categories add होंगी अब हम यह भी चाहते हैं कि categories को हमें हमारे home page पे दिखाना है पर कुछ categories ऐसी हो सकती है जिनने हम home page पे नहीं दिखाना चाते तो उसके लिए भी हमें यहाँ पे कुछ option बना के रखना पड़ेगा तो मैं यहाँ पे एक check box बनाओगा अगर check box user ने select करा होगा इसका मतलब वो category front end पे आने वाली है नहीं select करा होगा तो वो category front end पे नहीं आएगी इसके लिए हम लोग चलेंगे यहाँ पे और एक field add कर देंगे in home नाम से integer है यह ध्यान रखेगा तो यहाँ पे 0 जाएगा या फिर यहाँ पे 1 जाएगा 0 का मतलब यह है कि यह चीज homepage पे नहीं दिखेगी और 1 का मतलब होगा कि यह चीज homepage पे दिखाई देगी तो तीन चीज़े file कोलनी पड़ेंगी हमें यहाँ पे तो सबसे पहले तो मैं इसका एक controller जो है वो भी open कर लेता हूँ और जो इसका manage का page है यहाँ पे मुझे update करना पड़ेगा तो एक हमें यहाँ पे check box set करना पड़ेगा check box क्यो हो क्यों क्योंकि या तो yes करेंगे या no करेंगे या फिर एक drop down भी अगर बनाना चाहें तो drop down भी बना सकते हैं drop down में दो चीज़े रहेंगी yes और no तो कोई भी चीज हम लोग यहाँ पे use कर सकते हैं drop down और रेड़ी हम लोग यहाँ पे use कर चुके हैं copy paste यह code मैं सब यहाँ से हटा दे रहा हूँ फिलाल के लिए इन सब code की मुझे कोई जववत नहीं है reload करेंगे एक बार तो file का एक और option आ गया यहाँ पे और यहाँ मैं डाल देता हूँ show in home page और इसकी जगा पे मैं यहाँ पे जो हमने database में इसका नाम रखा था यानि की is home is home को copy करेंगे और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ दोनों जगा पे type यह हो जाएगा हमारा check box इन सब की कोई जववत नहीं है मैं इसे हटा देता हूँ चलते हैं एक बार reload करते हैं तो यह check box हमारा यहाँ पे कुछ आगे ideally यह इसके नीचे आना चाहिए था थोड़ इसी styling करनी पड़ेगी यहाँ पे यह text line center लगा हूँ आशा है तो मैं इसको एक तो text line left बोल देता हूँ जिससे यह हुआ नहीं यहाँ पे क्यों नहीं हुआ एक बार देख लेता है अच्छा है इसकी जो width है वो 100% है यहाँ पे तो width अगर मैं इसकी कम कर दूँगा तो यह यहाँ पे बराबर तरीके से चलने लगेगा अगर मैं form control नाम की class ही हटा दूँ तो यह उपर आ जाएगा ठीक है मुझे कोई फरक नहीं पड़ता इस चीज से तो मैं इस class को यहाँ से हटा देता हूँ इसको थोड़ा सब align कर लेते हैं यहाँ तो एक हमने यहाँ पे ID दे दी और एक हमने यहाँ पे इसका type दे दिया चलते हैं एक बार reload करते हैं तो default हमारा यह selected नहीं है क्लिक करेंगे तो यह selected यहाँ पे हो जाएगा अब जब भी user इसे select करेगा तो data को database में डालना होगा उसके लिए मुझे controller पे आना पड़ेगा और सबसे पहले तो हमें इसका जो data है वो database से figure out भी करना पड़ेगा इस home का तो जहाँ पे हम database का data fetch करते हैं यह हमारा section है यहाँ पे मैं इसको भी copy करके डाल देता हूँ copy is home is home और नीचे blank से भी इसे initialize कर देता है और इसका data जो है database में भी डालना है अब check box है तो check box की यह property होती है कि अगर check box को select करा है तब ही उसका index बनेगा otherwise नहीं बनेगा तो यहाँ पे हमें एक condition डालनी पड़ेगी if इसको copy करते हैं यहाँ से और यहाँ डाल देते हैं is underscore home not equals to equals to null अगर यह null के बराबर नहीं है तो इसकी value इसकी मतलब is home की value one हो जाएगी और default value हम इसकी 0 रख लेते हैं और अगर हम इसको edit करें इस बार submit करें इस बार मैंने इसे select नहीं करा है और check करेंगे यहाँ पे तो इसकी value 0 हो जाएगी बस एक चीज रह गई कि जब भी हम इसे select करें अगर हम लोगों ने इसको select करके database में डाला था तो यह edit के time पे selected होना चाहिए क्योंकि database में यह समय one पड़ा हुआ है इसको देखने के लिए जो check box की property होती है वो property यह होती है कि अगर आप उसे select करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप check लिख सकते हैं reload करेंगे तो यह यहाँ पे checked हो जाएगा तो यही हमें इस पे set करना पड़ेगा कि अगर यह selected है तो checked हो नहीं है तो यह ना हो यहाँ पे अब इसके लिए यह कर सकते हैं कि जब हम data return कर रहे हैं यहाँ पे वो time पे condition कुछ लगा सकते हैं कैसे लगा सकते हैं हम लोग यहाँ पे बोल देते हैं is home underscore selected और इसके base पे condition लगा देते हैं क्या if this is equal to one अगर यह बराबर one है तो इसकी value हो जाएगी checked तो इसकी value हो जाएगी यहाँ पे checked c-h-e-c-k-e-d और default इसकी value blank रहेगी अब अगर हमने इसकी value one डाली तो यह selected रहेगा otherwise यह नहीं रहेगा same चीज़ को मैं जो blank वाला हमारा variable है यहाँ पे भी initialize कर देता हूँ और इसकी value को हम लोग यहाँ पे print करा देते हैं कैसे dollar this reload करेंगे तो यह यहाँ पे देखे checked आगे अगर मैं select करके submit कर दूँ और edit करूँ तो यह unchecked हो गया दुबारा अगर मैं इसे select करके submit करूँगा तो edit करूँगा तो यह यहाँ पे हमें checked मिल जाएगा तो यह भी जो हमारी requirement थी वो यहाँ पे पूरी हो गई अगली चीज़ brand में आ जाते हैं हम लोग brand में problem यह है कि जो image है हमारी वो compulsory है जब भी मैं कोई brand add करता हूँ तो image compulsory है तो इसको भी compulsory से हम लोग यहाँ पे हटा देते हैं brand में आते हैं हम लोग और image में जो हमने required का option डाला था वो मैं यहाँ से हटा देता हूँ तो image रही हमारी यह dynamically add होता था actual में और वो इससे होता था जब इसकी जववत ही नहीं है तो उपर condition से भी हटा देते हैं इसे यहाँ भी क्यो रखने की जववत है इसे reload करेंगे एक बार और अब यह required यहाँ पे नहीं रहेगा अगर मैं कोई भी brand नाम के submit करूँ तो data मेरा यहाँ पे submit हो जाएगा, edit करूँ तो यह बराबर यहाँ पे आ जाएगा अगली चीज, category के तरह ही हमें brand में भी एक condition लगानी पड़ेगी, कौनसी condition showing home page की, कि अगर हम चाहते हैं यह particular brand हमारा home page पे display ना हो तो उसके लिए हमें same to same एक condition लगानी पड़ेगी तो मैं इधर चलता हूँ और is home को मेरे brand में भी add कर देता हूँ brands structure status से पहले हम लोग यहाँ डाल देंगे, is home आगे हमारा code already बना हुआ है, बस उसको copy करना है हमें, तो मैं इधर चलता हूँ, category का हमारा यह जो section है, इसकी अभी कोई जरूवत है, इसकी तो है हमें तो यह जो check box हमने बनाया था, मैं इसी की replica लेके brand, जो brand का section था, यहाँ पर भी डाल देता हूँ let's say brand को add करने गए, यहाँ पर एक हमें option चाहिए होगा, तो मैं चलता हूँ यह जो check box हमने बनाया था मैं इसी को copy कर लेता हूँ और इसको चलके हमारे brand में डाल देता हूँ अब brand में हम लोग एक काम कर लेते हैं कि हमारा जो section है उसको थोड़ असा proper कर लेंगे और हम लोग क्या करते हैं कि एक ही column में जो हमारे दोनों के दोनों data है उसे डाल देते हैं क्योंकि brand का नाम obvious सी बात है कि इतना लंबा तो होगा नहीं तो एक ही रो में हमारा ये जो काम है यहां पर हो जाएगा इसके लिए अच्छा ये थोड़ा सा और spacing में अंदर कर सकता हूँ तो मैं कर देता हूँ तो यहां पर हमारा ये div है इस div को यहां पर बंद होता है ये तो मैं इधर चलता हूँ और एक और div एट कर देते हैं यहां पर div एक और div और इसके अंदर तो मैं मेरा वो जो check box वाला code है वो डाल देता हूँ और अभी के लिए इससे हटा देता हूँ बाद में इसे add करेंगे नहीं तो error आ जाएगी हमारे code में उपर वाला जो code है हमारा इसको भी मुझे एक div में डालना पड़ेगा तो मैं इसको भी यहां से cut करता हूँ और एक div में डाल देता हूँ enter और यहां पर हम कर देते हैं div और इसको थोड़ा सा करनी पड़ेगी class हो जाएगी हमारी यह वाली तो six six का मैं box बना रहा हूँ यहां पर even nine का eight का और four का बना लेते हैं यहां पर इसको मैं कर देता हूँ यहां पर four एक बार करते हैं reload यह आ गया नीचे क्यों आया नीचे क्योंकि row नहीं डाला मैंने यहां पर row डालना मैं यहां भूल गया था तो मैं इसको करता हूँ यहां से cut और एक और class इसके अंदर डालते हैं bootstrap की div बनाया हमने और इस div में class डाल देंगे row नाम से यहां डाल देते हैं class row और इसके अंदर मैं यह जो मेरा सारा का सारा code हमने यहां बनाया है मैं यहां पर इसे dump कर देता हूँ एक बार reload करते हैं तो यह check box हमारा उपर की तरफ चला जाना चाहिए जो चला गया data हमारा थोड़ा सा है जो यहां पर जो set नहीं हो रहा है वो इसले नहीं हो रहा है क्योंकि हमने इसकी जो class है वो यहां पर नहीं दी है यह नाम की class इस बार इस वाले पर हम लोग यह class दे देते हैं नीचे आएंगे तो I'm sure यह नीचे की तरफ यहां पर आ जाएगा चलिए इतना काम हो गया अब हमें इस पर जो controller है उस पर हमें देखना पड़ेगा और यह जो category का section है इसको मैं बंद कर देता हूँ इसकी जगा पर मैं controller open कर लेता हूँ हमारे brand का brand का controller मेरा यहां पर open हो गया जो जो चीज़े change करनी है वो मैं change करता हूँ और अब मेरे पास सारा data इधर पड़ा है तो मैं यहीं से copy करके डाल देता हूँ status से पहले status के बाद कहीं पे भी आप डालना चाहें इसे डाल सकते है इन दोनो variable को भी मैं declare कर दूँगा मेरे यहां पर और दोनों को मैं यहां पर blank से declare कर देता हूँ इतना काम हो गया मेरा process होगा मेरा तो data मुझे retrieve करना पड़ेगा और data retrieve करने के लिए हमने condition डाली थी उसी condition को copy paste हम यहां पे भी कर देंगे copy करते हैं इसको और जो हमारा brand का section है यहां पे हम लोग इसे डाल देते हैं चलते हैं एक बार reload करते हैं और front end पे भी इसको हमें print कराना पड़ेगा किसको कि जो हमने select का option यहां पे लिया था इधर चलेंगे और इसके अंदर हम इसको डाल देते हैं जिससे कि यह default इसको select कर देगा back करते हैं किसी भी category को edit करते हैं show in home करते हैं submit करते हैं edit करते हैं show in home वहां selector जाएगा database में अगर हम जाएंगे तो यह हमारी value 1 हो जाएगी back करते हैं किसी और को भी करके देख लेते हैं मारूती को कर लेते हैं save कर लेते हैं database में देखते हैं तो इसकी value भी यहां पे बाना जाएगी तो यह जो point थे यह तो हमारे हो गए clear अब आ जाते हैं बड़े point पे जब मैंने Laravel पे first time मेरा project बनाया था वो time पे मुझे यह issue आया था और बाद ने मुझे realize हुआ कि यार यह मैंने क्या system बना दिया और वो time पे मुझे इसका solution नहीं पता था तो मैं बहुत परिशान हुआ था इसलिए मुझे लगा कि जब मैं भी आप लोगों को Laravel में कोई project बना रहा हूँ तो चलने देते हैं जिस तरीके से काम चल रहा है बाद में उसको sort करके हम लोग देखेंगे सबसे पहला काम यह सारी files में यहां भी बंद कर दे रहा हूँ जो खोली थी हमने अब issue यह होने वाला है कि जब हम front end पे आने वाले हैं हमारे तो front end पे भी हमें controller बनाने होंगे अब controller बनाने में problem यह है कि अभी हमने यह controller बनाए है admin controller, brand controller, category controller front end के भी यही controller बनेंगे almost category page के लिए category controller बनेगा या फिर इसके आगे नाम डालना पड़ेगा front category controller front customer controller front product controller second option यह था कि यह सारे के सारे controller एक admin folder के अंदर होने चाहिए थे पर problem यह है कि अगर आपने ऐसा करा तो आपको काफी सारी settings change करनी पड़ेगी वही setting क्या क्या है उसके बारे में हम डिसकस करने वाले है तो ideally यह structure कुछ इस तरीगे से बनना चाहिए था admin और इस admin के अंदर मेरे यह सारे के सारे controller आने चाहिए थे front के controller मेरे front में आते है यह हमें यहाँ पर करना चाहिए था तो मैं इन सारे controllers को यहाँ से हटा देता हूँ delete कर दिया मैंने यहाँ पर same to same चीज मुझे model के लिए भी करना पड़ेगा copy infect cut और admin नाम से एक folder इसके अंदर मैंने सब को deploy कर दिया पर अब problem यह है कि इसको करने के effect क्या क्या होंगे effect होंगे अगर मैं web route में चलूँ तो एक तो काम यह है कि मुझे यहाँ पर admin डालना पड़ेगा obvious सी बात है सब कुछ अब मेरा admin के folder में चला गया तो मुझे यहाँ तो admin डालना ही पड़ेगा सब पर मैं यहाँ पर admin डाल देता हूँ अब यह क्या करेगा admin के अंदर को point करने लग जाएगा पर अगर मैं reload करूँ तो मेरा यहाँ पर error आना शुरू हो जाएगा कि जिन चीजों को हम लोग include करा रहे हैं वो चीजे हमारी चल नहीं दी है एक मैंने यहाँ पर गलती कर दी है गलती यह कर दी है कि एक model के अंदर का अच्छा model के अंदर के तो model को हम हडा चुके http controller admin और यह controller जो default एक होता है इसको मैं at least बाहर रख लेता हूँ इसको तो हमें बाहर ही रखना पड़ेगा reload करते हैं तो यह target class का हमें यहाँ पर error आने लगेगा चलते हैं एक एक करके controller में हमारे dashboard पर चलते हैं सबसे पहले तो तो dashboard पर हमें admin controller में error आ रही है चलते हैं admin controller के पास एक बार और controller हमारे सारे के सारे यहाँ पड़े हुए एक एक करके चलेंगे सबसे पहले चलते हैं हमारे admin controller के पास कहाँ पड़ा है controller controller admin admin controller तो यहाँ पर सबसे पहला तो यह namespace चेंज करके इसको भी admin करना पड़ेगा, क्या इतने से हमारा code चलेगा, बिल्कुल भी नहीं चलेगा, रिलोड करते हैं, और देखते हैं, error change हो गई यहाँ पर, ठीक है चलिए, change हो रही है, error तो अच्छा है, कुछ तो बदल रहा है, कम से कम, इसके बाद हम लोगों को यहाँ पर जो model का folder है, उसे भी change करना पड़ेगा, क्योंकि अब हमारा model admin folder के अंदर पड़ा हुआ है, और इसके साथ-साथ एक line और हमें यहाँ पर add करनी पड़ेगी, name space की, हमें यहाँ बोलना पड़ेगा, use, app, http, controller, और इसके साथ में एक और यहाँ पर controller, एक बार reload करेंगे, तो हमारा project अब बराबर चलने लगेगा, तो यह setting अब हमें हमारे सारे के सारे controller के अंदर जाके, फिर से एक बार करनी पड़ेगी चीज़ों को चलाने के लिए, चलते हैं, एक एक करके, brand में चलते हैं एक बार, तो brand है हमारा यहाँ पर, admin के अंदर brand होना चाहिए था, एक, odd name space, और यहाँ पर मैं slash admin करते था, तो यह दो line मेरी यहाँ पर आएंगी आएंगी, और जो brand का model है मेरा, उसको मैं यहाँ से change कर दूँगा, चलते हैं एक बार brand में, अगर brand open हो रहा है, तो सब कुछ बराबर चलेगा, पर brand हमारा यहाँ पर open नहीं हुआ, चलते हैं एक बार, model, admin, यह हमारा brand का model था, इसको मैं यही पर open कर देता हूँ, तो इस model में भी हमें change करना पड़ेगा, और यहाँ पर default admin डालना पड़ेगा, चलेंगे, reload करेंग तो हमारा code बराबर चलने लगेगा, तो यह changes अब हमें हर जगा पर करने पड़ेंगे, बार बार, first time, जब मैंने start किया था मेरा code, तो मुझे इन चीज़ों के बारे में नहीं पता था, और मेरा बहुत time बरबाद हुआ था इन चीज़ों के लिए, मुझे यह था कि एक बार आप लोगों का भी time अगर खराब हो, पर हाँ, जब time खराब होता है, तब हमें सीखने को बहुत कुछ मिलता है, अगर यह same चीज़ में आपको शुरू में बता देता, तो आपको इस चीज़ की value समझ में नहीं आती, इसके लिए मैंने शुरू में आप लोगों को बताया तो यह सारी जगा पर आपको change करने पढ़ेगा, हर जगा पर admin के अंदर का use कर रहे हैं हम, तो हमें हर जगा पर हमारा यह admin को include करना पढ़ेगा, यहाँ पर. color तक हमारे change हो गए हैं यहाँ पर controller के जो code है हमारे सारे के सारे यहाँ पर change हो गए हैं इससे मैं बंद कर देता हूँ यहाँ और अब हमारे रहे गए हैं सारे के सारे controller के changes तो copy करते हैं controller को brand का controller और admin controller इन दोनों को मैं बंद करता हूँ इसके बाद के जो मेरे controller है उन्हें open कर लेते हैं category, color, coupon चलते हैं इदर, category add हो जाएगा हमारा यह और यहाँ पर हमें बोलना पड़ेगा slash admin sorry, admin slash category save करते हैं, color में चलते हैं, इसको change करते हैं और यहाँ पर भी admin slash add करना पड़ेगा अच्छा, coupon कोल दिया था मैंने गलती से इधर चलते हैं, यहाँ भी इसको add कर लेते हैं color को coupon को बंद करते हैं, coupon तक हो गया हमारा coupon के बाद अगला क्या है, customer, product, size चलते हैं इधर और इसको मैं यहाँ से हटाता हूँ और यहाँ डाल देते हैं admin यहाँ भी डाल देते हैं इसे और यहाँ डाल देते हैं admin इधर भी चलते हैं और यहाँ भी डाल देते हैं admin चलिए बंद करते हैं इसे इसके बाद एक और बचेगा हमारा और वो है यहाँ पर text का एक और controller यहाँ पर दिख रहा है इसका, remove कर देते हैं इसे, text पे आ जाते हैं हम लोग, इसको भी change करते हैं और इससे पहले भी यहाँ पर admin डाल देते हैं, तो ideally हमारे जो सारे changes थे वो हो गए, एक बार website को चला के देख लेते हैं, कि सब कुछ चल रहा है बराबर, अगर एक page चल रहा है तो उसके अंदर का बा front end को देखना है, इसी के लिए मैंने आपको यह जो changes हैं, इनके बारे में बताया है, जिससे front end का काम जो है हमारा, वो smooth तरीके से यहाँ पर चल सके, तो friends, यह था एक आज का वीडियो, जो हमारे कुछ bending section थे, और एक यह जो change करना था, इससे related, next वीडियो में हम लोग सबसे पहले जो हमारा home page है, उसके layout को set करेंगे और देखेंगे कि हमारा CMS से data अगर हमें home page पे लेके आना है, उसे हम कैसे लाएंगे, one by one, page by page हम चलेंगे, home page, category page, आगे के page को one by one यहाँ पे implement करते रहेंगे, so friends, I hope जो मैंने आपको explain करा है, आपको समझाया होगा, कोई doubt है, कोई issue है, तो please video की comment box में मुझे बताइए, source code, video के description पे आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप इसे download कर सकते हैं, video friends अगर पसंद आए, तो please इसको like और share ज़रूर करिए, channel अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया हमारा, तो please उसे subscribe भी कर दीजे, thank you